हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर Kokuyo Camlin Ltd, इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। क्या इससे पहले हमने इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करी है? तो if I am not wrong, इससे पहले हमने यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करी होगी। यहाँ पर आप देखेंगे तो सात महीने पहले भी इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बात करी है, नौ महीने पहले भी इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करी है, है ना। और इससे पहले आप देखेंगे तो सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर जब ये शेयर तीन साल पहले था, उस टाइम भी हमने इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करी थी। तो इस शेयर से रिलेटेड हमने बातें करी है, ठीक है। बट तीन साल में सिक्सटी नाइन से अभी यहाँ पर आप देखोगे तो ये शेयर लगभग वन सिक्सटी सेवन और हाई वन सेवेंटी नाइन का लगा चुका है। तो अच्छे खासे पैसे तीन साल में बन चुके हैं, बट स्टिल अभी भी ठीक है, ये शेयर जो हम यहाँ पर इससे पहले मैंने बताया कि तीन गुना हो सकता है, तो शायद दिस इज द टाइम कि ये यहाँ पर तीन गुना हो सकता है। बट स्टिल याद रखिएगा, मैं कह रहा हूँ इसलिए बाई नहीं करना, कोई और कह रहा है इसलिए बाई नहीं करना। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन हम देते नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी आपको करनी है, ठीक है। यहाँ पर जानेंगे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, किस लिए कह रहा हूँ और क्या यहाँ पर मुझे चार्ट में नजर आता है, एज वेल एज इसके फंडामेंटल और इसके रिजल्ट क्या कह रहे हैं, वो सब चीज़ से रिलेटेड हम बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am small cap investor को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी और चीज़ों को सीखने का फोकस करना है। चीज़ों को सीखने के लिए आपको यहाँ पर वीडियो जाके देखनी है, वीडियो जाके देखेंगे तो बहुत कुछ पता चलेगा। बट स्टिल जैसे कि मैं कहता हूँ कि आठ मिनट की वीडियो में सब चीज़ नहीं पता कर सकते, बट आठ मिनट की वीडियो के अलावा है ना, आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर basics to advance, technical research, fundamental, risk management, risk reward ratio, कब लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, क्यों लेना चाहिए, क्यों बेचना चाहिए, ये सारे आंसर्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, कोर्स कंप्लीट होते ही साथ छः महीने से एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, आपको खुद क्लियर हो जाएगा कि मैं एग्जैक्टली अभी क्या बात कर रहा हूँ, ओके। और छः एक महीने और एक साल बाद आप यहाँ पर क्या करते हुए नजर आएंगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को नोट कर लीजिए। और साथ में काम भी करना है तो भी यहाँ पर इन नंबरों को नोट करके है ना, मिड टर्म इन्वेस्टमेंट करके यहाँ पर अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Kokuyo Camlin की हम यहाँ पर बातें कर रहे हैं। Kokuyo Camlin की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले कंपनी करती क्या है, तो कंपनी यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा ब्रांड कोकुयो केम टुगेदर, है ना। तो यहाँ पर जो ये कंपनी है, ये कंपनी यहाँ पर स्टेशनरी से रिलेटेड काम करती है, स्कॉलिस्टिक प्रोडक्ट है ना, writing instrument, notebooks and other stationery products ये बनाती हुई नजर आती है। जाके एक बार इनके वेबसाइट पर विजिट करें तो आपको पता चलेगी paints, drawing materials, medium, can यहाँ पर जो कैनवासेस होते हैं, ब्रशेस, पेंटिंग किट्स है ना, हॉबी किट्स, ये अलग अलग चीज़ें यहाँ पर बनाते हुए नजर आते हैं। तो जाके एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो आपको समझ में आएगा अच्छा खासा कंपनी काम करती हुई नजर आती है। और अब बात करते हैं इसके फाइनेंशियल से रिलेटेड। मार्केट कैप की बात करें तो सोलह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। मतलब क्या है? मतलब है स्मॉल कैप। स्मॉल कैप की जब मैं बात करूं तो हमेशा याद रखिएगा कि सबसे पहले तो हमारे चैनल का नाम I am small cap investor, ठीक है, इसलिए छोटे छोटे शेयर आपके सामने लाते रहते हैं। दूसरा, आ, जब स्मॉल कैप की बात हो तो याद रखिएगा, रिस्क को अपने दिमाग में रखिएगा कि शेयर जब भागेगा तो आपको अच्छे खासे बेहतरीन रिटर्न जाके दे सकता है कि पचास रुपए वाला स्टॉक्स दो सौ रुपए तक पहुंच जाए, बट वो ही पचास डेढ़ सौ दो सौ रुपए वाला स्टॉक्स कब पचास रुपए तक आ जाएगा आपको भी नहीं समझ में आएगी। इसलिए सही टाइम पे लेना, सही टाइम पे बेचना ये बहुत जरूरी है और ये हम अपने कोर्स में यहाँ पर सिखाते हैं। तो आप हमारे कोर्स को इन नंबरों पे कांटेक्ट करके यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो सब बात करें पी तो थर्टी एट का पी है, इंडस्ट्री का भी ट्वेंटी एट का है, तो आप कहेंगे महंगा है, बट पी का एक्सपेंशन इसी तरीके से होता है जब चीज़ें अच्छी नजर आती है। डेट की बात करें, लगभग डेट फ्री कह सकते हो, सत्ताईस परसेंट के आसपास का ही डेट है। कंपनी छोटा मोटा यहाँ पर डिविडेंड भी देती है। एज वेल एज हम यहाँ पर बात करें आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नजर आती है, इतनी अच्छी नहीं है बट ठीक ठाक नजर आती है, कोई प्लेजिंग भी नहीं है। बात करें कंपनी के नंबर्स की तो यहाँ पर देखिए कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रही है, ठीक है। कोविड के बाद कंपनी धीरे धीरे चलना शुरू हो गई है और अभी यहाँ पर देखें तो आपको समझ में आएगा कंपनी का रिजल्ट आया है जिसमें ईयरली बेसिस पे अच्छा खासा as well as quarterly basis पे भी और अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्मेंस आया है। कंपनी के मार्जिन, कंपनी का प्रॉफिट, कंपनी का नेट प्रॉफिट सब कुछ बढ़ता हुआ नजर आया है, है ना, और कंपनी का ईपीएस बढ़ता हुआ नजर आया है। तो ओवरऑल बात करें कंपनी के नंबर्स कैसे हैं, कंपनी के नंबर्स यहाँ पर ठीक नजर आते हैं, ठीक है। एज वेल एज हम ईयरली, ईयरली बेस पर जाएंगे तो आपको समझ में आएगा ईयरली बेस पे भी स्लो एंड स्टडी है, बट अच्छे खासे कंपनी के नंबर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। घाटे से प्रॉफिट और हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पर जो कंपनी काम कर रही है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स लगातार यहाँ पर बढ़ रहे हैं और बोरोइंग साथ में थोड़ी बहुत इस पर्टिकुलर ईयर में बढ़ती हुई नजर आई है, बट कोई परेशानी की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि छोटी कंपनी को भी बड़ा बनने का हमेशा मौका मिलना चाहिए। बात करें कैश की तो कंपनी के पास लगभग लगभग दस करोड़ रुपए का कैश पड़ा हुआ है, है ना। पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। एज वेल एज कंपनी अपने जो प्रमोटर है वो एक भी शेयर नहीं बेचना चाहती। Seventy four point nine nine percent जो सेबी की गाइडलाइन है कि सेवेंटी फाइव परसेंट तक के शेयर प्रमोटर रख सकते हैं, वो यहाँ पर रखे हुए हैं कौन प्रमोटर। एफ I की बात करें, एफ I की यहाँ पर अच्छे खासे तो होल्डिंग नहीं है बट ना के बराबर है, ठीक है। छोटी कंपनी में एफ I बहुत कम होते हैं। एज वेल एज twenty four point four nine percent के शेयर पब्लिक के पास है, जिनमें से केवल वन परसेंट के शेयर ही यहाँ पर पब्लिक के पास है। और याद रखिए यहाँ पर नंबर ऑफ शेयर्स है ना, जो शेयर होल्डर है वो कम होते हुए नजर आए हैं, जो कि एक अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर शेयर को भगाने में और ज़्यादा मदद मिलती हुई नजर आ सकती है। बाइंग सेलिंग की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है, कोई बेचता रहता है, कोई खरीदता रहता है, ठीक है ना। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इन्होंने यहाँ पर सेल ज़्यादा किया है, बाई थोड़ा सा कम किया है, ठीक है ना। तो इस तरीके से चीज़ें चलती रहती हैं। तो हम बात करें कंपनी के नंबर की तो कंपनी के नंबर ठीक ठाक नजर आते हैं, ठीक है ना। कंपनी अच्छा खासा मार्जिन यहाँ पर पेश करती हुई नजर आ रही है। तो अब चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, बट बिफोर द चार्ट में बाय आपसे रिक्वेस्ट करूंगा I am SMALLCAP INVESTOR को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देखिए इससे पहले भी जब सात महीने पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी तो शेयर इसी के आसपास चलता हुआ नजर आ रहा था, ठीक है, इसके आसपास था, फिर थोड़ा बहुत ऊपर गया, ठीक है। तो यहाँ पर परेशान होकर हमने यहाँ पर निकाल दिया था इस पर्टिकुलर शेयर को, ठीक है। बट स्टिल कुछ इन्वेस्टर्स हो सकते हैं जो यहाँ पर, जिन्हें कम से कम मैं एक साल होल्ड करवा के चलता हूँ चीज़ों को, तो उनके पास वो चीज़ें हो सकती है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे से अच्छा खासा बाउंस बैक भी देते हुए नजर आए हैं। अभी क्या यहाँ पर नजर आता है, अभी मुझे नजर आता है कि इस शेयर में एक तेजी होती हुई नजर आ सकती है। ये शेयर जैसे ही यहाँ पर 178 का लेवल क्रॉस करेगा, ठीक है ना, मोस्टली तो क्रॉस कर ही चुका है अब, ठीक है, स्टेज टू यहाँ से चालू हो चुकी है और यहाँ से मुझे लगता है कि धीरे धीरे अभी शायद एक कल की डेट में तो एक अच्छा खासा बाउंस बैक दिख सकता है, या तो लगातार ये निकल जाएगा, ठीक है, या तो ये छोटा सा यहाँ पर कंसोलिडेट करके निकलता हुआ नजर आ सकता है। फिर भी एक सेफर साइड के लिए एक सौ पचास रुपए के आसपास का एक स्टॉप लॉस बनता हुआ नजर आता है। टारगेट की बात करें तो टारगेट क्या नजर आता है, टारगेट है दो सौ छिहत्तर रुपए के, जो कि अच्छे खासे यहाँ पर टारगेट है। यहाँ पर देखेंगे तिरसठ परसेंट के यहाँ पर मुझे अपसाइड नजर आती है। यहाँ पर आप देखेंगे तो मल्टी ईयर ब्रेकआउट भी यहाँ पर होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर reverse head complex reverse head and shoulder pattern बनता हुआ नजर आ रहा है। ये देखिए शोल्डर एज वेल एज यहाँ पर हेड और ये डबल यहाँ पर ट्रिपल शोल्डर, तो complex reverse reverse head and shoulder pattern बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसके टारगेट लगभग दो सौ सत्तर रुपए के आसपास बनते हुए नजर आ रहे हैं। मेरे कहने पर नहीं लेना, किसी और के कहने पर नहीं लेना, बट मुझे लगता है कि एक अच्छे खासे कंसोलिडेशन, एक अच्छा खासा बेस बना के चीजें अब निकलती हुई नजर आ सकती है और इस पर्टिकुलर क्वार्टर में एक अच्छे खासे नंबर, एक अच्छे खासे पैसे इस पर्टिकुलर शेयर में बनते हुए नजर आ सकते हैं। बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की रिस्क रिवॉर्ड रेशो सब कुछ को मद्देनजर रखते हुए आप पोजीशन लीजिएगा, मेरे कहने पर या किसी के कहने पर मत लीजिएगा। मुझे प्रोबेबिलिटी क्या दिखाई दे रही थी वो उस पर मैंने यहाँ पर बातें करी है। वीडियो अच्छी अगर आपको लगे तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इन नंबरों को नोट करके यहाँ पर कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.